जय श्री कृष्ण दोस्तों, कैसे हैं आप? अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, अपने घरों में खुश होंगे। आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ आपके यूट्यूब चैनल पे। आज मैं आपके लिए बहुत ही खास उपाय लेके आई, जैसे कि शुक्ल पक्ष का सोमवार हो, वो भी पहला। तो आपने ये कुछ खास उपाय करने हैं। अगर आपके जीवन में किसी भी प्रकार से धन संबंधी परेशानियां चल रही है, आपके घर में परेशानियां हैं, किल्लत बहुत ज्यादा हो रही है, माता लक्ष्मी स्थायी रूप से वास नहीं कर रही है, तो आप सोमवार के दिन शाम के समय इस उपाय को करिए। इनमें से कोई सा भी उपाय करिए अगर आपको ऐसी कोई भी समस्या है तो बहुत ही सरल, बहुत ही सटीक से ये उपाय हैं, आपकी किस्मत बदल जाएगी, जरूर करके देखिए। आपने करना क्या है, सोमवार के दिन अगर कर्जा बहुत ज्यादा हो रहा है, माता लक्ष्मी स्थायी रूप से वास नहीं करिए, कारोबार में कोई भी बरकत नहीं है, तो आपने करना क्या है कि आपने थोड़े से काले तिल लेने हैं और साबुत चावल लेने हैं, और ये आप अपनी क्षमता के अनुसार ले लीजिए। आप ये किसी भी पंडित जी को या ब्राह्मण को दान कर दीजिए, काले तिल मिला के चावल के अंदर। ये आपने शाम के समय ही करना है, सोमवार के दिन। दूसरा उपाय, अगर आप बहुत ज्यादा परेशान हैं, भगवान शिव आपसे प्रसन्न ही नहीं हो रहे हैं, घर में माता लक्ष्मी स्थायी रूप से वास नहीं कर रही, तो आप क्या करेंगे कि थोड़े से आटे में घी मिलाकर उसे भून लीजिए और उसे पंजीरी का प्रसाद बनाइए और शाम के समय सोमवार के दिन आप भगवान शिव को इस प्रसाद का भोग लगाइए और पूरे परिवार में वितरित कीजिए। तो इससे भगवान शिव प्रसन्न होंगे और आपके घर के जो भी परेशानियां हैं वो सारी दूर होंगी, जो भी नेगेटिविटी घर में है वो सारी दूर होगी। तीसरा उपाय आपने क्या करना है, अगर किल्लत बहुत ज्यादा हो रही है पैसों को लेके, पैसा रुक ही नहीं रहा है, तो घर में आपने करना क्या है कि आप मछलियों को, आपके घर के आसपास कोई तालाब या कोई, तो आप मछलियों को आटे की गोलियां बना के खिलाएं और अगर आप रख सकते हैं तो अपने घर में ही सुनहरी मछलियां जरूर रखें। इससे आपके घर का जो भी ग्रह दोष है वो सारा दूर हो जाएगा। कर्जा बहुत ज्यादा है, परेशानियां इतनी ज्यादा है कि माता लक्ष्मी स्थायी रूप से वास कर ही नहीं रही, मेहनत आप करते चले जा रहे हैं पर मेहनत का फल आपको बिल्कुल नहीं मिल पा रहा है, पैसा आया मगर टिक नहीं रहा है, इस तरह की कोई समस्या है तो आपने सोमवार के दिन बेलपत्र लेने है। बेलपत्र की संख्या 11, 21, 51 या 108 ले सकते हैं। उसके ऊपर आपने चंदन से ओम लिखना है और भगवान शिव को ये अर्पण करने हैं बेलपत्र। तो आपके जीवन की जो भी ऐसी समस्या है वो सारी दूर होगी, आपके पास पैसा रुकने लगेगा, माता लक्ष्मी स्थायी रूप से वास करेंगी, जो भी पैसों की किल्लत या तंगी है वो सारी दूर होगी। ये उपाय आप करके देखिए। और भगवान शिव को चंदन का, सफेद चंदन का तिलक लगाने से भी भगवान शिव प्रसन्न होते हैं, आपके जीवन की हर मनोकामनाओं को पूर्ण करते हैं। कैसी भी आपकी मनोकामनाएं हैं तो आप सोमवार के दिन जब भी मंदिर जाए तो भगवान शिव को सफेद चंदन का तिलक अवश्य लगाएं। अब आपके जीवन में पैसा रुक ही नहीं रहा, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया, बहुत ज्यादा आर्थिक स्थिति आपकी बिगड़ती चली जा रही है, तो आप क्या करें, सोमवार के दिन खीर का भोग लगाए भगवान शिव को और फिर आप 5 कन्या या तो 5 ब्राह्मण को इस खीर का भोग खिलाएं। तो ऐसा करने से और संभव हो सके जो भी आपकी दक्षिणा हो वो आप उन्हें जरूर दक्षिणा दें। इस तरह करने से भगवान शिव प्रसन्न होते हैं और माता लक्ष्मी आपके घर में स्थायी रूप से वास करती हैं। तो ये उपाय बहुत ही छोटे छोटे मगर अचूक से उपाय हैं, आप इन्हें करके देखें, आपके जीवन की कोई भी समस्या है अगर धन को लेके वो सारी दूर होगी, आपकी हर समस्या दूर होगी, हर मनोकामना भगवान शिव अवश्य पूर्ण करेंगे। और अगर आपको ये उपाय करने से आपके जीवन में किसी भी प्रकार का परिवर्तन आता है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताना, फीडबैक अवश्य देना और जय श्री कृष्णा लिखना ना भूलना। अब मुझे आगे दीजिए, मैं फिर आऊंगी इसी तरह के अद्भुत अनोखे उपाय के साथ पे। जय श्री कृष्णा।